के पचास महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे जो आपकी परीक्षा में आने की सबसे ज़्यादा उम्मीद है। माने जिन प्रश्नों की आने की ज़्यादा उम्मीद है उन्हीं प्रश्नों को पढ़ेंगे। इस प्रश्न से हम इसकी विस्तृत व्याख्या करने का ही प्रयास करेंगे और आपको ये देखना है कि आपके पचास में से कितने प्रश्न सही हुए हैं। जी हाँ, ये class E-learningwithdurgesh पर आप मेरे द्वारा लाइव निःशुल्क देश हित में राष्ट्र हित में देख रहे हैं, क्योंकि अब की बार एक सीट हमार, क्योंकि यह जो वीडियो है यह आपको सरकारी शिक्षक बनाने में अपनी महत्वपूर्ण और अहम भूमिका निभाने वाली है, इसलिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। ये एक पर्यावरणीय अध्ययन है जिसके अंतर्गत आपको पर्यावरणीय, भौगोलिक, संवैधानिक, आर्थिकी, विविध इन सभी तथ्यों का एक निचोड़ मिलने वाला है। तो चलिए बिना देरी किए हम लोग इस क्लास की शुरुआत करते हैं और ये देखते हैं कि कितना प्रश्नों में से कितना आपके सही होते हैं। यहाँ पे पहला प्रश्न आपके सामने आपको दिख रहा होगा कि बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग होता है। जी हाँ, ज्यादातर प्रश्न आपको E-learningwithdurgesh से नोट्स मिलेंगे। एक बात मेरी ये जरूर याद रखिएगा, इस वीडियो को आप देख रहे हैं, E-learningwithdurgesh के जो नोट्स है वो आपके लिए रामबाण है। जी हाँ, और अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ी तो जरूर एक बार पढ़िएगा। जिस तरह डॉक्टर को बीमारी दिखाने के बाद उनसे दी गई दवा को आप निसंकोच होकर आंख बंद करके लेते हैं, उसी प्रकार E-learningwithdurgesh के नोट्स को जरूर पढ़िएगा पूरा। बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, गन्ना, सफेद मूली, सनाय और रतनजोत। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैं चाहूंगा कि ऐसे प्रश्नों के जवाब आप लोग जरूर दीजिएगा, क्योंकि रेस के घोड़े हमेशा रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं, और आप एक रेस के घोड़े हैं। तो सभी साथी बताइएगा जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। जी हाँ, एकदम सही आप लोगों ने बताया है, रतनजोत है। क्या होगा? रतनजोत है। आप लोग एक बार वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने सभी साथी मित्रों को, मेरे लिए नहीं अपने लिए। यहाँ पर हमने देखा रतनजोत है। बायोडीजल बनाने में जो रतनजोत है, जिसे हम जेट्रोफा भी कहते हैं, जेट्रोफा नामक वनस्पति का उपयोग किया जाता है। इसके जो पौधे के बीज से बायोडीजल प्राप्त करते हैं, जो कि ऊर्जा के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं। ईंधन के एक महत्वपूर्ण स्रोत होने के कारण इनकी कृषि की तरफ ध्यान भी दिया जा रहा है। एक आवृतबीजी पादप है। इनके जीवन काल में नगदी फसलों की अपेक्षा कम जल की आवश्यकता पड़ती है। मेरा सवाल आपसे है कि नगदी फसल किसे कहते हैं? जितने भी साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे सभी साथी कमेंट बॉक्स में जाएंगे और जवाब देंगे। सुनहरा धान में प्रचुरता है विटामिन ए की, विटामिन बी की, विटामिन सी की, विटामिन डी की। मेरा एक सवाल आप सभी से है कि इन सभी विटामिन के रासायनिक नाम, इनकी कमी से होने वाले प्रमुख बीमारियां जरूर पढ़िएगा। ये साइंस में भी आते हैं और ये सवाल आपके पर्यावरण अध्ययन में भी आते हैं, इसलिए इसको रट लीजिएगा, क्योंकि मैं हमेशा एक पथ प्रदर्शक की भूमिका आपको निभाऊंगा। यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर होगा विटामिन ए। सुनहरा चावल, जिसे हम गोल्डन राइस कहते हैं, क्योंकि परीक्षा में हमेशा जो प्रश्न आता है वो आता है गोल्डन राइस के नाम से।
तो ये गोल्डन राइस जो है ओरिजा सैटिवा की एक किस्म है चावल की। इसमें आयरन की मात्रा मिलती है, पिंक मिलती है, विटामिन ए जैसे प्रचुर मात्रा में तत्व मिलते हैं और इससे विटामिन ए की कमी भी पूरी होती है। अगला सवाल है, मदिरा के अतिशय सेवन से कौन सा रोग होता है? मदिरा तो जानते ही होंगे आप लोग, तो मैं चाहूंगा इस प्रश्न का उत्तर जरूर बताइएगा। मदिरा का मतलब क्या है? यहाँ पे शराब की बात की जा रही है। जी हाँ, यहाँ पे इससे मतलब यह है कि शराब की बात की जा रही है। तो जी हाँ, जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं वे पहला काम इस वीडियो का लाइक का बटन जरूर दबाएंगे। इसलिए नहीं कि आप लाइक करेंगे तो मुझे पैसा मिल जाएगा, इसलिए कि यह वीडियो उन सभी साथी मित्रों तक भी आपको पहुंचाना है जिन्हें भी आप एक सरकारी शिक्षक के रूप में देखना चाहते हैं। चाहे UPTET की परीक्षा पढ़ रहे हैं, supertet की, CTET, UPTET, Uttarakhand TET, MP TET, सभी के लिए मदिरा के ज्यादा सेवन करने से लीवर में सिसोरिस या यकृत का शोषण रोग होता है। माने इस प्रश्न का उत्तर डी होगा। ये लीवर में होता है, सिरोसिस, लीवर सिरोसिस कहते हैं लीवर, ठीक है, ये रट लीजिएगा। इस तरह से प्रश्न आता है, यकृत का शोषण रोग। इसमें यकृत कोशिकाएं जो होती है धीरे धीरे नष्ट होती हैं, उनके स्थान पर फाइबर तंतु का निर्माण हो जाता है। इसलिए इस प्रश्न का जो उत्तर है डी है। E-learningwithdurgesh की जो पर्यावरण है पूरे यूपी में इसकी काट आपको नहीं मिलेगी, इसलिए सब काम छोड़कर पर्यावरण क्लास आप जरूर पढ़िएगा। हम बढ़ते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ। अगला है आपके सामने, शरीर में लोहे की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है? रिकेट्स, रक्त क्षीणता, स्कर्वी, अधीर रक्तस्राव। बताइए इसमें इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? शरीर में लोहे की कमी से रक्त क्षीणता क्या होता है? तो जान रहे हैं, अगर रक्त क्षीणता की बात करें तो एनिमी एनीमिया रोग, एनीमिया रोग को रक्त क्षीणता नाम से जानते हैं। ये हिंदी दिया है, जहां पे प्रश्न आपको परीक्षा के अंदर समझ में ना आए उस दौरान आप एक काम करिएगा, ठीक है, वहां पर एक काम आप ये करिएगा कि आप इसकी अंग्रेजी वर्जन पढ़ लीजिएगा, आपके ज्यादातर सवाल के जवाब आपको मिल जाएंगे। शरीर में लोहे की प्रतिदिन आवश्यकता कितनी होती है? प्रतिदिन अगर लोहे की आवश्यकता देखा जाए तो बारह एम जी प्रति डे होती है। शरीर में रक्त की जो इतनी मात्रा चाहिए होती है। इसका स्रोत है मांस, अंडा, फली, अनाज, हरी सब्जी है। यह हीमोग्लोबिन साइटोक्रोस एंजाइम का महत्वपूर्ण घटक भी है। शुष्क जलवायु के भली भांति अनुकूलित पेड़ पौधों को क्या कहते हैं? अधिपादप, गरुद्भिद, जलोद्भिद, मध्यपादप। ये सारे टॉपिक आपको E-learningwithdurgesh के नोट्स में मिल जाएंगे। आप प्ले स्टोर से E-learningwithdurgesh का ऐप डाउनलोड करें, आपके लिए क्रैश कोर्स भी उपलब्ध है।
चलिए यहां पर हमने ये देखा, यहां पर इसे कहते हैं गरुड़ भित्त कहते हैं। ये गरुड़ भित्त क्या होता है? ये शुष्क जलवायु में भली भांति अनुकूलित पेड़ पौधे होते हैं। अगर रेगिस्तान में देखा जाए तो रेगिस्तान में जीरो फाइट होते हैं, माने शुष्क भूमि में जो पौधे होते हैं वो जीरो फाइट होते हैं। रेगिस्तानी वनस्पतियों का वर्गीकरण तीन आधार पर होता है, गुद्देदार, सूखा सहनशील, सूखे से बचाव के आधार पर किया जाता है। तो यहाँ पर गरुड़ भित्त होगा। यह चीजें आप लोग याद रखिएगा। अब जलोभित का उदाहरण दीजिएगा। एक बात याद रखिएगा, E-learningwithdurgesh के जो नोट से भांति कोई परीक्षा हो, आप पर्यावरण के नोट से मिनिमम दस प्रश्न परीक्षा में आते हैं। भारी जल एक प्रकार का क्या है? भारी जल देखिए, जल तीन प्रकार के जल हम लोग को जो पढ़ना है वो क्या क्या पढ़ना है। एक तो पढ़ना है डी टू ओ, एक पढ़ना है एच टू ओ, फिर एक पढ़ना है सी ओ टू और एक पढ़ना है आसुत जल। ये हमने पूरा पढ़ाया हुआ है जल नामक चैप्टर में, एक बार आप लोग जाकर देख लीजिएगा। डी टू ओ का मतलब क्या है, एच टू ओ का मतलब क्या है, सी ओ टू का मतलब क्या है, आसुत जल का मतलब क्या है। सभी लोग बाकी क्लासेस जो हैं देखिए, ये हाइड्रोजन के समस्थानिक, इसको ड्यूटेरियम का ऑक्साइड कहते हैं, इसको ड्यूटेरियम का ऑक्साइड डी टू ओ कहते हैं। ये भारी जल क्या है? डी टू ओ है। और इसका प्रयोग किस लिए किया जाता है? नाभिकीय संयंत्रों के दौरान न्यूट्रॉन को अवशोषित करने के लिए मंदक के रूप में किया जाता है। ध्यान रहे, न्यूट्रॉनों को अवशोषित करने के लिए मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है नाभिकीय संयंत्रों में। एकदम रट लीजिएगा। अगर आपको सिलेक्शन लेना है, अगर आपको एक सरकारी अध्यापक या अध्यापिका बनना है, तब के लिए है, ठीक है। अब किसी के मन में कोई प्रश्न, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा, कोई डाउट नहीं है ना। और आगे चलते हैं, चलिए आगे चलते हैं। हमने देखा पुच्छल तारे की पूंछ की दिशा सदैव होती है, यह भी आपके सिलेबस में है। आसूद जल को लोग कहते हैं पीने योग्य जल है, जी नहीं, आसूद जल पीने योग्य जल के श्रेणी में नहीं आता। ये शुद्ध वाटर होता है, इतना शुद्ध होता है कि जल के मिनरल, खनिज, लवण आदि निकाले जाते हैं। सी ओ टू को शुष्क जल कहते हैं, ठोस बर्फ कहते हैं, शुष्क बर्फ कहा जाता है, ठोस बर्फ कहा जाता है। एच टू ओ तो पानी है, तो ये मैंने पढ़ाया है। पुच्छल तारा ये क्या होते हैं? सूर्य से दूर की ओर। पुच्छल तारे की पूंछ की दिशा सदैव सूर्य से दूर की ओर होती है। सौरमंडल में जो धूमकेतु पुच्छल तारे हैं, अरबों पिंड धूमकेतु पुच्छल तारे हैं, ये गैस एवं धूल का संग्रह है। इनकी पूंछ हमेशा सूर्य से दूर दिखाई देती है। याद रहे, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए होगा। उसका जो मुख होता है वो सूर्य की ओर होता है मुख, लेकिन जो पूंछ होता है वो हमेशा सूर्य से दूर होता है। ठीक है, समझ में आया आप लोग को? इसकी स्क्रीनशॉट चाहे तो कर ले। ऐसी सीरीज पूरे यूट्यूब पर आपको नहीं मिलेगी जो परीक्षा वाले टॉपिक पर आपको बनाया है। हम बढ़ते हैं आगे, चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास रख लें। अगला आपके सामने, इनमें विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो हम ये जानते हैं दक्कन का पठार, मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार। अब आता है तिब्बत का पठार, ये दुनिया का सबसे ऊंचा पठार है। इसकी ऊंचाई अगर देखा जाए तो लगभग पैंतालीस सौ मीटर है। तिब्बत का पठार मध्य एशिया में स्थित है और इसे दुनिया की छत कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? दुनिया की छत कहा जाता है। रट लीजिएगा, इसे क्या कहते हैं? दुनिया की छत कहते हैं। अगला सवाल, पृथ्वी की जुड़वा ग्रह किसे कहते हैं? एक पृथ्वी की बहन है और दूसरी पृथ्वी की जुड़वा ग्रह। तो पृथ्वी की बहन, जुड़वा ग्रह, भोर का तारा, सांझ का तारा, पृथ्वी की बहन, पृथ्वी की भगिनी, भोर का तारा, तारों वाला ग्रह, ये सब शुक्र को कहते हैं। इसके इतने उपनाम हैं, लिखना चाहे लिख लीजिएगा। भोर का तारा, सांझ का तारा, चमकीला तारा, पृथ्वी की बहन, पृथ्वी की भगिनी, ये इतने नामों से, चमकीला तारा आदि नामों से जाना जाता है। और ये सबसे गर्म ग्रह है। यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा नब्बे से पंचानवे परसेंट में पाई जाती है। ये प्रेशर कुकर की भांति काम करता है, इसे प्रेशर कुकर वाला ग्रह कहते हैं। और यहाँ पर सूर्योदय पश्चिम दिशा में होता है। ठीक है, इसके अलावा कौन सा ऐसा ग्रह है हमारे सौरमंडल का जहां पे सूर्योदय पश्चिम दिशा में हो? ये सब आपको नोट्स में मिल जाएगा। सामाजिक विज्ञान में कौन सा आयाम विषय शामिल नहीं है, बताइए आप लोग। इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान। अगर हम बात करें एन सी एफ दो हज़ार पाँच की, तो जो सामाजिक विषय के अंतर्गत इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विकास या राजनीतिक शास्त्र, आर्थिक माने अर्थशास्त्र को शामिल किया गया है। व्यावसायिक शिक्षा सामाजिक विज्ञान में शामिल नहीं है। नील क्रांति क्या है, ये भी आपको नोट्स में मिल जाएंगे सारी क्रांतियां। दुग्ध उत्पादन श्वेत क्रांति, पुरुष उत्पादन से तो वही नहीं है। फल उत्पादन, यहां पर इस प्रश्न का होगा मत्स्य उत्पादन। अब बताइए फल उत्पादन का संबंध किससे है?
क्लियर हुआ सबको? स्क्रीनशॉट जरूर कर लीजिएगा। यहां पर देखिए इस प्रश्न का उत्तर यही होगा, जो गलत है वही सही है, माने डी। क्या होगा? डी। हम चलते हैं और अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, इनमें कौन सा एक पर्यावरण की समस्या नहीं है? तीन है और एक नहीं है। कौन कौन? प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा, आजकल नहीं वाले प्रश्न सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में है। ठीक, जल का विनाश, जल का संरक्षण, वनों की कटाई, भूमि अपरदन। बैकग्राउंड में जो साउंड आ रही है वो रामलीला हो रहा है। कौन सी? बाल रामलीला हो रही है, इसी वजह से बैकग्राउंड में साउंड आ रही है। रामलीला कहाँ का नृत्य है? कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिएगा। जल का विनाश करेंगे तो पर्यावरण की समस्या होगी, जल का संरक्षण करेंगे, वनों की कटाई करेंगे, लेकिन याद रहे भूमि का अपरदन करेंगे, लेकिन पर्यावरण की समस्या एक नहीं है। बताइए, ध्यान रहे यहां पर क्या होगा इस प्रश्न का उत्तर? जल संरक्षण पर्यावरण की समस्या नहीं है, बल्कि पर्यावरण की गुणवत्ता बढ़ाने में सहायक है। याद रहे, जल का जो संरक्षण है यह पर्यावरण की गुणवत्ता बढ़ाने में सहायक है, लेकिन जल विनाश होने से, वन की कटाई होने से, भूमि का अपरदन होने से, इनसे पर्यावरण की समस्या जन्म लेती है। इसलिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वह आपका बी होगा। इसका सही उत्तर किस पे जाएगा? बी पर। कैसे? बात को ध्यान से समझिएगा। कुछ लोग कह रहे कमेंट पर ध्यान दीजिए मार साहब। कमेंट पर ध्यान देने का मतलब ये हम सिलेक्शन के लिए पढ़ाते हैं, प्रश्न गिनने के लिए नहीं। आप पढ़कर जाएं, परीक्षा में सवाल करके आए, इसलिए नहीं कि आपने कितना प्रश्न को आज टच किया, इससे ज्यादा मायने आपका सिलेक्शन रखता है। तो जल का संरक्षण यहां पर बीस का राइट आंसर होगा। प्रोटीन का सर्वोत्तम उदाहरण है। प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? दूसरी बात, जिनसे प्रोटीन मिलता है वो जमीन से नाइट्रोजन ज्यादा लेते हैं। यहां पर होगा सोयाबीन। सोयाबीन सबसे ज्यादा कहां पर होता है? तो एम पी में सबसे ज्यादा सोयाबीन होता है। ठीक, दिन रात होने का कारण क्या है? ये सभी नोट्स में आपको मिल रहे होंगे अगर आपने पढ़ा होगा। पृथ्वी को अपनी धुरी पर घूमने के कारण, और साथ ही साथ पृथ्वी तेईस सही एक बटा दो डिग्री पर झुकी है। याद रहे पृथ्वी की दो झुकाव होती है, एक अच्छी झुकाव, अच्छी झुकाव, दूसरा कच्ची झुकाव।
तो जरा हमें बताइए ये दोनों का क्या है, अच्छी झुकाव कितना है, कच्ची झुकाव कितना है, बताइए सभी लोग जरा कमेंट करके। देखिए अक्ष का झुकाव तेईस सही एक बटा दो डिग्री है, कच्ची झुकाव जो है छाछठ सही एक बटा दो डिग्री है। याद रखिएगा परीक्षा में सवाल आएगा तो गलती मत करिएगा, ध्यान रहे मैं आपके सिलेक्शन के लिए पढ़ाता हूं, प्रश्न की गिनती कराने के लिए नहीं। हम आपको इस तरह से पढ़ाएं जितना पढ़े परीक्षा में सवाल आपकी हूबहू फंसे, इसलिए ध्यान रहे यहां से अगर प्रश्न आए तो गलत ना होने पाए। मेरा पढ़ाया तो कभी ना गलत हो, स्क्रीनशॉट कर लें। ये दोनों कंफ्यूजन वाले हैं और हमेशा पूछे जाते हैं। इसकी पीडीएफ जल्दी मिल जाएगी। और एकता जी का धन्यवाद, तो पीडीएफ बना कर देती है, हम ही शेयर नहीं कर पाते। विद्यालय शिक्षा में सही शिक्षक का छात्र अनुपात क्या है? क्योंकि आपने देखा होगा आए दिन छात्र अनुपात को लेकर सवाल जो है हमारे यहाँ भर्ती को लेकर आए दिन आते हैं। छात्र अनुपात क्या है, ये कब आया? तो ये आया आर टी ई दो हज़ार नौ से, लेकिन ये लागू कब हुआ, ये शिक्षक भर्ती का पूछा सवाल है। दूसरा आर टी आई दो हज़ार पाँच, R T I R T I दो हज़ार पाँच, दोनों में क्या अंतर है, दोनों कब आया था, दोनों कब लागू हुआ, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। I T दो हज़ार नौ के अनुसार शिक्षक और छात्र का जो अनुपात होना चाहिए वो एक अनुपात तीस होना चाहिए। ये भी लर्निंग विद दुर्गेश के नोट्स में आपको मिल गया होगा। एक बार अगर आप लोग जितने लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है शेयर कर दें, और अगर जितने लोगों ने शेयर कर दिया है उनका दिल से thank you, चाहे इसे फेसबुक पे देख रहे हैं चाहे इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं, आप सभी का thank you. भगवान करे आप जरूर से जरूर सरकारी अध्यापक और अध्यापिका बने और अपने माँ बाप का नाम रोशन करें। इन मेहनत में कमी मत करिएगा। आगे दोनों का फुल फॉर्म क्या होगा बताइए जरा। चूहे द्वारा फैलने वाला रोग क्या है? पहले जब ये रोग पुराने जमाने में आता तो गांव के गांव साफ हो जाते थे, और वो रोग था चेचक, मलेरिया, प्लेग, तपेदिक। तो जी हां, इस प्रश्न का जो उत्तर होगा प्लेग। प्लेग से होता क्या था? ये जब प्लेग जिसको होता था तो शरीर के फेफड़े में आर बी सी प्रभावित होते थे। क्या होता था? आर बी सी सबसे ज्यादा प्रभावित होता था। और प्लेग वायरस को क्या कहते थे? प्लेग वायरस को कहा जाता था, प्लेग वायरस को क्या कहते थे? किसी को नाम पता है? प्लेग वायरस क्या कहते थे? पिस्सू कहते थे।
प्लेग वायरस को पिस्सू कहा जाता था और यह परजीवी के रूप में चूहों पर निर्भर रहता था। कौन सा पदार्थ बायोगैस संयंत्र में प्रयोग नहीं होता? नहीं वाले प्रश्न आज के समय में सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग सवाल है। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो सबसे पहले ध्यान देना होगा कौन सा सवाल इसमें नहीं पूछा है। पशुमल, खनिज तेल, जैव कचरा, मानव। मैंने क्लास में एक बात पढ़ाया था, अगर जिस प्रश्न का उत्तर ना आए तो चारों विकल्प का एनालिसिस करिएगा। जो विकल्प तीन जैसा दिखे चौथा ना दिखे। नहीं वाले प्रश्न में पशुमल अपघटित है स्वयं से, जैव कचरा, मानव मल, लेकिन खनिज तेल अपघटित नहीं होगा, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? बी। अगर आपको प्रश्न का उत्तर नहीं आता फिर भी सवाल को कैसे लगाना है रट लीजिएगा। ये सारे टॉपिक आपको E-learningwithdurgesh के नोट्स में हैं। हम चलते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ। भारत में पूरब से पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? मैं चाहूंगा इस प्रश्न का जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। याद रहे, भारत की जितनी भी नदियां हैं वे सब वेस्ट टू ईस्ट जाती हैं, माने पश्चिम से पूरब की तरफ। कुछ नदियों को छोड़कर जो अपवाद हैं, और अपवाद नदियां में है नर्मदा, ताप्ती, लूनी, लेकिन इनमें भी नर्मदा होगी। याद रहे, पृथ्वी भी पश्चिम से पूरब चक्कर लगाती है, लेकिन पूरब से पश्चिम केवल दो ग्रह चक्कर लगाते हैं, एक है शुक्र, दूसरा है वरुण। इसलिए यहां पर सूर्योदय पूरब दिशा में न होकर यहां पर सूर्योदय पश्चिम दिशा में होता है, और बाकी जितने भी ग्रह है वो पश्चिम से पूरब चक्कर लगाते हैं। जैसे नदियां ज्यादातर बहती हैं पश्चिम से पूरब, और जो नदियां उल्टी बह रही हैं जैसे नर्मदा, ताप्ती, लूनी, ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती, एक्सचुरी बनाती हैं। मतलब बंगाल में खाड़ी में बंगाली खाड़ी में गिरने वाली सभी नदियां डेल्टा का निर्माण करती हैं, जबकि अरब सागर में गिरने वाली नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती। रट लीजिएगा, मेरी क्लास पढ़ने के बाद परीक्षा हॉल में गलती मत करिएगा। जी हाँ, सिलेक्शन के लिए मैं पढ़ा रहा हूं आपको और उसी लिए पढ़िएगा। जी हाँ, thank you आपका। हाँ, डेली पी डी एफ बना दिया करिए, मैं भले शेयर ना कर पाऊँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मैं हर प्रश्न से कई प्रश्न आपके जोड़कर पढ़ाऊंगा, क्योंकि एक बार इसकी क्लियर रहे कॉन्सेप्ट बस। ये नदियां अरब सागर में गिरती हैं, लूनी, ताप्ती, नर्मदा। अगला है आपके सामने प्रश्न, खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह कैसे होता है? खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह कैसे होता है? याद रहे, एक दिशी, बहुदिशी, चक्री, जी हां, एक दिशी होता है। सरीसृप के अंतर्गत निम्न में कौन आता है? कछुआ, अमीबा, फर्न, वेल। जी हां, सरीसृप के अंतर्गत कछुआ आता है। कौन आता है? कछुआ आता है। मैं समझा दूं खाद्य श्रृंखला क्या है। किसी पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला विभिन्न प्रकार के जीवधारियों का क्रम है, जिसमें जीवधारी भोज्य एवं भक्षक के रूप में होते हैं। इनसे होकर खाद्य ऊर्जा का प्रवाह एक दिशा में न होकर अनेक दिशा, मतलब प्रवाह एक ही दिशा में अर्थात एक दिशी होता है। कछुआ सरीसृप में आता है। वेल स्तनधारी, याद रहे वेल स्तनधारी में आता है। सांप, छिपकली, मगरमच्छ ये सब सरीसृप में आते हैं। अमीबा एक कोशिकीय प्रोटोजोआ संघ का जंतु है, रट लीजिएगा, अमीबा एक कोशिकीय है और प्रोटोजोआ संघ का जंतु है। रोनाल्ड रास का संबंध किससे है? हैजा, ट्यूबरक्लोसिस, चेचक, मलेरिया। सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिएगा। रोनाल्ड रास ब्रिटेन के थे। इन्हें उन्होंने उन्नीस सौ दो में उन्नीस सौ दो में मलेरिया बुखार के लिए मलेरिया बुखार के लिए मलेरिया बुखार के लिए परजीवी प्लाज्मोडियम की खोज की, जो चिकित्सा क्षेत्र में नोबेल दिया जाता है। इस प्रश्न का उत्तर होगा मलेरिया। इन्होंने किसकी खोज की थी? परजीवी प्लास्मोडियम की, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर डी होगा। क्या सबको समझ में आ गया? इसलिए इनको इसका नोबेल भी दिया जाता है। अगला सवाल, ड्यूटेरियम। अब इसके बारे में बात किसे कहते हैं? डी टू ओ, इसे कहते हैं भारी जल। किसका समस्थानिक है? ऊपर मैंने बताया था हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, समस्थानिक होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटेरियम, माने H one, H two, H three. H one माने प्रोटियम, एच टू माने ड्यूटेरियम, एच थ्री माने टाइट्रियम। इनके परमाणु क्रमांक समान तथा परमाणु भार अलग अलग होते हैं, वे समस्थानिक तत्व कहलाते हैं। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर हाइड्रोजन होगा। जीवन की मूलभूत इकाई है, जीवन की मूलभूत इकाई, देखिए बताइए कमेंट करके, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? ये वीडियो फेसबुक पे e learning with Durgesh, YouTube channel e learning with Durgesh पर आप लाइव देख रहे हैं। डेली का टाइम आप लोग लिख लीजिएगा, क्लास की मोबाइल में अलार्म लगा के रखिएगा। यहां पर कोशिका होगी, कोशिका सजीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। यह जनन में सामर्थ्य रखती है। यह विभिन्न पदार्थों को छोटा छोटा संगठित रूप है जिसमें सभी क्रियाएं होती हैं। इन्हें सामूहिक रूप से जीवन कहते हैं। कोशिका से मिलकर मनुष्य का शरीर बना है। इसकी खोज कोशिका किसने की थी? सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक ने। लिखना चाहें तो लिख लीजिएगा, आपकी मर्जी। रॉबर्ट हुक ने किया था कब? सोलह सौ पैंसठ में। कोशिका का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? जैविकी के अंदर, काइटोलॉजी के अंदर इसका अध्ययन किया जाता है। हो सकता है यहां से भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आ जाए, अगर आ जाएगा तो गलती ना होने पाए, इस बात का हमें और आपको विशेष ख्याल रखना है। सिलेक्शन लेना है आपको। अगला, मेधा पाटेकर का संबंध किससे है? वैज्ञानिक अनुसंधान, जल संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण, भूमि। तो मेधा पाटेकर एक सामाजिक कार्यकर्ता एवं पर्यावरणविद थी। ये नर्मदा बचाओ आंदोलन से थी। किससे? नर्मदा बचाओ आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित थी। पर्यावरणीय असंतुलन का कारण क्या है? पर्यावरणीय असंतुलन का कारण क्या है? पर्यावरणीय चेतना का अभाव, इसीलिए प्रत्येक वर्ष पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। भौतिकवादी सोच, भोगवादी प्रवृत्ति, भाई पर्यावरण का ह्रास करो, ऑल ऑफ these, सभी सही। सबको समझ में आ रहा है? हम बढ़ते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ। आपने देखा होगा पर्यावरण की सीरीज में भारतीय संविधान को भी सम्मिलित कर लिया गया। लेकिन नोट्स के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं या क्लास संबंधित E-learningwithdurgesh के ऐप पर सारी क्लासेज आपको उपलब्ध हो गई, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं सभी लोग। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में बारह सदस्य मनोनीत किए जाते हैं, और अगर संसद पूछ लेता तब तब बारह प्लस दो बराबर चौदह। ये दो को भी कुछ दिन के लिए पोस्टपोन किया गया है, शर्तें लागू। संसद में बारह प्लस दो और राज्यसभा में केवल बारह। निरीक्षण विधि की विशेषता नहीं है।
यह विधि विविध संरक्षण द्वारा अपनाई जाती है, सही है। यह एक बाल केंद्रित विधि जिसमें शिक्षक एक प्रशासक की भूमिका होता है, सही बात है। यह प्रत्यक्ष अनुभव आधारित है। यह एक मनोवैज्ञानिक विधि जी नहीं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, निरीक्षण विधि पाठ्य सहगामी क्रिया के निरीक्षण द्वारा अनेक तथा प्राप्त किए जा सकते हैं। कक्षा में बच्चों के व्यवहार, समूह में उनकी स्थिति, उत्तेजना की प्रक्रिया को स्वाभाविक रूप से ज्ञात कर सकते हैं। व्यक्तित्व के विशेष गुणों को जितनी अच्छाई के साथ यह प्रत्यक्ष प्रणाली से ज्ञात किया जा सकता है उतना अन्य नहीं। यह वर्णनात्मक अनुसंधान का प्रमुख साधन है। यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर ए होगा। अवलोकन के अनुसंधान के लिए समस्या का चयन करते हैं, अवलोकन करके, ठीक है। अगला सवाल, आलू, प्याज, अदरक क्या है? जड़, तना, अपस्थानिक जड़ें, शल्क पत्र क्या है? कमेंट बॉक्स में जाइएगा और कमेंट करके बताइएगा। जितने भी मेरे प्यारे साथी इस वीडियो को देख रहे हैं, याद रहे इस प्रश्न का उत्तर आपको पता होना चाहिए। जी हाँ, ये तना है। ये क्या है? तना है। अब इसमें भी मैं कुछ चीजें आपको क्लासिफाइड करना चाहूंगा, जैसे प्रकंद में क्या क्या आते हैं। प्रकंद में प्रकंद में बात किया जाए तो हल्दी आता है, अदरक आता है, इसलिए लिखवा दे रहा हूं, यहां परीक्षा में सवाल आते हैं। कंद की बात की जाए, कंद में आलू आते हैं। अगर सलकंद की बात की जाए, क्योंकि परीक्षा में प्रश्न आया, मैं चाहता हूं गलती ना हो बस, प्याज हो गया, लहसुन, लहसुन हो गया। घन कंद क्या होता है? अरवी। ये रट लीजिएगा, क्योंकि अगर यहां से सवाल परीक्षा में आए तो मेरे प्यारे साथियों, इस देश के निर्माताओं, अध्यापकों, अध्यापिकाओं, यहां से कभी गलती मत करिएगा। यकीन मानिए, इस क्लास के पढ़ने के बाद आप प्रतिदिन क्लास के फैन बन जाएंगे। और पर्यावरण एक ऐसा विषय है जो सिलेक्शन के लिए सबसे ज्यादा अहम भूमिका निभाता है। यह स्कोरिंग सब्जेक्ट है। चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा। इनके साथ और कौन कौन था, कमेंट करके बताइए। जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता कौन है? देखिए, चिपको आंदोलन उन्नीस सौ तिहत्तर से शुरू हुआ था। कहां से? उत्तराखंड से, जो तब उत्तर प्रदेश में था। पेड़ को काटने से बचाने के लिए लोग पेड़ से चिपक कर खड़े हो जाते थे, पेड़ों की रक्षा होती थी। और ये उत्तराखंड के किस जिले से, कमेंट करके जवाब दीजिएगा। जैविक समुदाय में खाद्य श्रृंखला कैसी होती है? जैविक समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता क्या होता है, ध्यान दीजिएगा।
आइए हम इसको जानते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं। यहां पे सबसे नीचे होता है उत्पादक, उसके बाद ये उपभोक्ता होते हैं, जिन्हें प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता, जिन्हें हम शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी आदि के नामों से जानते हैं। तो जो प्राथमिक उपभोक्ता है आपका, वो आपका शाकाहारी है, मांसाहारी द्वितीयक है और सर्वाहारी तृतीयक है। आपको मैंने इतना बढ़िया समझा दिया कि भविष्य में अगर यहां से सवाल परीक्षा में आए तो आप गलत ना कर पाए। सभी लोगों ने क्या वीडियो को लाइक कर दिया है? अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक और शेयर किया है, आप सभी को thank you. भगवान करें आप केवल टेट परीक्षा उत्तीर्ण ना करें बल्कि सरकारी शिक्षक भी बने और अपने परिवार का, अपने माँ बाप का सपना पूरा करें और स्वयं के नजरों में अपने आप को एक ऊंचा उठा हुआ और आदर्श शिक्षक बने। इसलिए इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा सभी लोग। पढ़ाने में कोई कमी हो तो बताइएगा। अगला है, प्रोटीन का सबसे सर्वोत्तम उदाहरण है सोयाबीन। ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है? अनियमितता, सीधा, उल्टा, स्थिर, कैसा होता है? कमेंट सेक्शन में जाइएगा और कमेंट करके बताइएगा। सभी साथी जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं जल्दी जल्दी कमेंट करिए और जवाब दीजिएगा। सभी लोग जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं रट लीजिएगा। यहां पर इस प्रश्न का होगा सीधा होगा, क्योंकि यह ऊर्जा का जो पिरामिड है, जब एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ऊर्जा जाती है तो दस परसेंट ऊर्जा ट्रांसफर होती है। ये लिंडमान का नियम था। जैसे अगर यहाँ पे एक हज़ार किलो कैलोरी थी तो यहाँ पे जाएंगे तो एक सौ, यहाँ पे दस, यहाँ पे एक, तो हम देखते हैं वन बाई टेन जाता है, माने ऊर्जा का जो पिरामिड होता है सीधा है, ऊर्जा दस परसेंट जाता है, ये लिंडमान का नियम है। नब्बे परसेंट ह्रास होता है। अगला है आपके सामने, शायद आपको दिख रहा होगा, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन है? स्कर्वी, रतौंधी, क्वाशियोरकर, ये प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है, मैंने ऊपर पूछा था। रतौंधी किससे होता है? स्कर्वी, स्कर्वी विटामिन सी से, रिकेट्स डी और रतौंधी ए। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बी। अगर आपने E-learningwithdurgesh के नोट्स पढ़ ली होगी तो यकीन मानिए आपको कोई माइकलाल रोक नहीं पाएगा सिलेक्शन लेने से। साथ में चाहे जितनी किताबें आप पढ़ डालिए, प्रैक्टिस कर डालिए, लेकिन एक बार मूल चीजें जरूर पढ़िएगा जो नोट्स में मिल जाए। प्राकृतिक एवं सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का उदाहरण कौन कौन सा है? ध्यान रहे आप लोग का, निर्माण कार्य है, शिकार करना है, वनों की कटाई है, ऑल ऑफ these है। ठीक, आपका धन्यवाद। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के अनुभव को महत्व देना चाहिए, क्योंकि इससे बच्चों की कौशल परिमार्जित होता है, अभिव्यक्ति कौशल का विकास होता है, विषय को बच्चे के अनुभव से जोड़ने पर सीखने की प्रक्रिया को बढ़ावा मिलता है, बच्चों को अपनी बातों में आ, बात बताने में आसानी होती है। आप बताइए, आप परीक्षा हॉल में होते तो क्या करते? इसमें कई चीजें सही हैं। विषय को बच्चे के अनुभव से जोड़ने पर सीखने की प्रक्रिया को बढ़ावा मिलता है, उनके अभिव्यक्ति कौशल का विकास होता है। यहां पे बी और सी दोनों सही है, लेकिन सबसे ज्यादा प्रभावशाली उत्तर अगर देखा जाए तो सी यहां पर सही है। एकदम रट लीजिएगा, क्योंकि इस बार का पेपर हर बार से अलग होने वाला है। हमारे शरीर के अंग द्वारा अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है। फेफड़ा, हृदय, वृक्क, यकृत। हम हमेशा ये प्रयास करते हैं कि ऐसे प्रश्न लेकर आए जैसे अगर पी एन पी, अगर सी बी एस ई, अगर आपका बोर्ड आउट ऑफ सिलेबस जाए तो हम भी आपके साथ साथ चले, इसलिए हमारा प्रश्न आपके सिलेबस से बाहर रहता है। कल्पना जी आपका भी धन्यवाद। जिनको शेयर करना करेंगे। यकृत इस प्रश्न का सही जवाब है। एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर पर ऊर्जा कितना भाग स्थानांतरित होता है? दस। और ह्रास कितना होता है? नब्बे परसेंट, माने वन बाई टेन होता है और नौ बाई टेन ह्रास होता है। ये रट लीजिएगा, कभी पूछा स्थानांतरित, कभी पूछता है ह्रास, तो ये दोनों प्रश्न याद रखिएगा। कौन सा वायुमंडल की स्वतंत्र नाइट्रोजन का स्थितिकरण करता है? कवक, प्रोटोजोआ, वायरस, नीली हरी शैवाल। सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताइए। एकदम सही आप लोगों ने बताया, नीली हरी शैवाल, एकदम सही जवाब दे रहे हैं आप लोग। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा कैसी होनी चाहिए? पाठ्य पुस्तक पर आधारित, पाठ्य पुस्तक में दी गई गतिविधियों पर आधारित, गतिविधि आधारित, उपयुक्त सभी। केवल गतिविधि आधारित होनी चाहिए। किसके आधार पर? सॉरी, गतिविधि के आधार पर होनी चाहिए। एन सी एफ दो हज़ार पाँच। बच्चों को पाठ्यपुस्तक में नहीं लपेटना है।
ध्यान रहे कि पाठ्य पुस्तक पर आधारित नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें बच्चों को किसी भी जंजीर में नहीं बांधना है, चाहे वो किताबी जंजीर हो, मानसिक हो, शारीरिक हो। ये कौन कहता है? एन सी एफ दो हज़ार पाँच कहता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभव को महत्व देना शिक्षक को क्या लाभ पहुंचाता है? आइए ध्यान से देखते हैं। विषय को बच्चों के अनुभव संसार को जोड़ने, विचार में सीखने, जी हाँ, विषय को बच्चों के अनुभव को संसार में जोड़ने, विचार विमर्श करने में, सीखने में मदद करता है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ए होगा, एन सी एफ दो हज़ार पाँच के आधार पर। एन सी एफ का फुल फॉर्म क्या होगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। देखते हैं सबसे पहला जवाब किसका आता है। अगला है, निम्नलिखित कथनों में कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण का उद्देश्य नहीं है? देखिए नोट्स के लिए कोई पूछ रहा है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कर ले, कॉल करके जानकारी ले ले, सारी जानकारी मिल जाएगी, क्योंकि मेरी क्लास निःशुल्क है, देश हित में है, राष्ट्रहित में है। E-learningwithdurgesh के ऑफिस का नंबर है, आप इनसे अपनी जानकारी ले सकते हैं। बच्चों को आकलन के लिए शब्दावली और परिभाषा को बोझ डालना एकदम नहीं। प्राकृतिक सामाजिक वातावरण के बारे में उत्सुकता जगाना, बच्चों को खोजने और व्यवहारिक क्रियाओं में लगाना, जीवन और पर्यावरण सरोकार रखने वाले मूल्यों का आत्मसात कराना। इसमें से क्या नहीं होगा? तो यहाँ पर ए जो गलत है वही आपका सही होगा। जी हाँ, एन सी एफ का फुल फॉर्म आप लोगों ने एकदम सही बताया, national curriculum framework is a right answer. अगला, एक किसान दाने को भूसे से अलग करता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? देखिए बहुत लोग इसका उत्तर गलत बताते हैं। इस प्रश्न का उत्तर होगा निष्पावन। क्यों? क्योंकि थ्रेसरिंग क्या होता है, ये फसल से दाना अलग करता है और दाना से भूसा निष्पावन होता है। ध्यान रहे, फसल से दाना अलग होता है, थ्रेसरिंग से निष्पावन या निष्पादन होता है। किससे? वो दानों को भूसा अलग। देखते होंगे इतना बड़ा पंखा लगा लेते हैं और लोग दौरी में से नीचे निकालते हैं, हवा चलती है तो भूसा उड़ जाता है और दाना यहाँ पे रुक जाता है। तो दाने से भूसा अलग करना निष्पावन कहलाता है। याद आया आप लोग को? सबको समझ में आ गया ना? गलती मत करिएगा परीक्षा में। E-learningwithdurgesh की क्लास पढ़ रहे हैं आप। नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्यों? जवाब जरूर दीजिएगा, क्यों? नींबू का घनत्व नमकीन पानी में अधिक है, नींबू का घनत्व नमकीन पानी में कम हो जाता है, साधारण पानी घनत्व नमकीन पानी घनत्व अधिक, नमकीन पानी घनत्व साधारण पानी घनत्व से अधिक होता है, इसलिए नमकीन पानी में नींबू तैरता रहता है।
पदार्थ की किस अवस्था में अणु के मध्य दूरी न्यूनतम होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, पदार्थ की कितनी अवस्था होती है? कमेंट बॉक्स में जाइएगा और जवाब दीजिएगा। सभी लोग फटाफट कमेंट करें। ठोस में पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? कमेंट करके जवाब दीजिएगा। पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? कुछ लोग को लग रहा है अरे सर ये क्या पूछ रहे हैं, हम तो तीन ही अवस्था जानते हैं। पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है? आप कुछ लोग के मन में आएगा अरे हम तो तीन अवस्था जानते थे, ये सर जी चौथा कब से बता दिए कि चौथा अवस्था क्या होता है? प्लाज्मा। जी हां, पदार्थ की पांचवी अवस्था भी होती है। अब पढ़िए भाई, सिलेक्शन लेना, नए नए प्रश्न आ रहे हैं अब, अब पुराने घिसे पिटे प्रश्न जा रहे हैं अब। तभी तो कहते हैं लर्निंग विद दुर्गेश नोट्स पढ़िए, चाहे सुपर टेट के लिए, यूपी टेट के लिए, CTET के लिए, एमपी टेट, रीट, उत्तराखंड टेट, सभी के लिए पढ़िए। हम आगे चलते अगले प्रश्न की तरफ। कौन सा टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है, कौन सा राज्य? बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। मध्य प्रदेश। शेर राज्य किसे कहते हैं? ऊर्जा का नवीनीकरण स्रोत क्या है? ऊर्जा का नवीनीकरण स्रोत क्या है? बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। सिलेक्शन वाले सवाल हैं। पौधा। ठीक, चलते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ। देखिए नोट्स के लिए इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। और ये जौनपुर जनपद के सिराजे हिंद से क्लास आपके लिए चल रही है, मेरे द्वारा निःशुल्क है। भारत की कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या है? क्या मौसम प्रभावित करता है? सभी लोग जवाब दीजिए। पवन, आर्द्रता, वृष्टि, तापमान। आपने सुना होगा कि भारतीय कृषि मानसून का जुआ है। क्या आप लोगों ने सुना है? भारतीय कृषि मानसून का जुआ है। उस मानसून के में किस चीज का? वृष्टि, वर्षा। और जैसे आपने ये देखा होगा, ये चीज, ये है लद्दाख आपका, क्या है? लद्दाख। अब यहां से वर्षा होती है, यहां से वर्षा होती है, ये हिस्सा नहीं आता, यहां पे वृष्टि छाया क्षेत्र बनता है। क्या बनता है? वृष्टि छाया क्षेत्र। इसलिए यहां पे शीत मरुस्थल, कौन सा मरुस्थल है? शीत मरुस्थल है।
कहां पे? लद्दाख में। यह बात जानते रहेगा क्योंकि वर्षा होता है, छाया रह जा, छाया पड़ जाता है, इसलिए इसे वृष्टि छाया क्षेत्र कहते हैं। वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? सबसे निचली परत क्षोभ मंडल, यहां मध्य मंडल है। यहां पे माइनस अस्सी डिग्री सेल्सियस से लेकर माइनस सौ डिग्री सेल्सियस तक तापमान मिलता है। कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? Argon, oxygen, sulphur dioxide, methane. ये एस ओ टू, ये क्रैकिंग गैस कहलाता है। इसे स्टोन लेप्रोसी के लिए जिम्मेदार है, ये अम्ल वर्षा के लिए जिम्मेदार है। ये वायुमंडल में तीसरी सबसे बड़ी गैस है जीरो दशमलव नौ तीन परसेंट। ऑक्सीजन दूसरी सबसे बड़ी गैस है बीस दशमलव नौ पाँच परसेंट, लगभग इक्कीस परसेंट। मीथेन होगा सी एच फोर, इसे मार्स गैस कहते हैं। सड़े गले पदार्थ जब पशु जुगाली करते हैं या धान की खेत से, दलदली भूमि से, पुराने कुएं से आदि से सी एच फोर मैथेन निकलता है, मार्स गैस कहते हैं इसे। ठीक है, अगला है, वर्षा की बूंदें गोली क्यों होती है? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। वर्षा की बूंदें पृष्ठीय तनाव के कारण गोली होती हैं और गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण जमीन पर आती हैं। लैंड ऑफ कंगारू ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। सी इसका सही जवाब है। हम चलते हैं और अगले प्रश्न की तरफ। भारत में दूध का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? बताइए सब लोग। दूध का वर्तमान में दूध सबसे ज्यादा कहां है? गुजरात में या उत्तर प्रदेश में? जरा चेक करके बताइएगा। अब इस समय क्या है? देखिए यूपी में, आ, यूपी प्रथम स्थान है किसके लिए? आलू, गन्ना, गेहूं, और बताइए प्रथम स्थान है। इसके अलावा क्या है बताइए? दूध में क्या गुजरात, शायद गुजरात, एक बार चेक कर लीजिए गुजरात है या यूपी है, एक बार देख लीजिएगा। वर्तमान में यूपी है क्या? वर्तमान में यूपी हो गया है क्या? एक बार चेक कर लीजिएगा। दूध उत्पादन में कठपुतली प्रदर्शन कहां होता है? उत्तर प्रदेश में जो मेरे बैकग्राउंड में बन रहा है रामलीला, रासलीला, और क्या क्या है? हम भी यूपी के जौनपुर जनपद से हैं, आपके जिले से हैं।
यूपी सही है। कठपुतली का प्रदर्शन, जी हां, जो कठपुतली है राजस्थान से है। दूध में देख लीजिएगा क्या है, दूध में एक बार आप लोग बताइए। किस देश में कीवी पाए जाते हैं? ये हो गया न्यूजीलैंड। यहां कंगारू, यहां कंगारू मिलते हैं, ठीक है। और गधा गधई कहां मिलते हैं? गधा गधई। अच्छा, दूध में भी यूपी है, दूध में भी इस समय यूपी है। देखिए कल्पना जी ने बताया दूध में भी यूपी है, इसलिए यहां का भी उत्तर क्या होगा? डी होगा। क्या होगा? डी। स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, इसका उत्तर डी है, ठीक। स्क्रीनशॉट कर लीजिए। ब्राजील में क्या कहते हैं? एनाकोंडा, एनाकोंडा मैंने मैंने सांप बनाया है, एनाकोंडा बनाया मैंने, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसके जन्म दिवस पर राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद, उनतीस अगस्त। औसत भार तीस वर्षीय युवक को प्रतिदिन कितनी विटामिन सी की आवश्यकता होगी? साठ एम जी, साठ मिलीग्राम, ठीक है। चलिए आज का ये आखिरी सवाल है। वह पौधा जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में श्वसन कर सकता है, ठीक है, बताइए क्या। आप लोग देखिए ऑनलाइन क्लास नोट्स के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। यह क्लास जौनपुर जनपद के सिराजे हिंद से मेरे द्वारा निःशुल्क चल रहा है। अच्छा, एक सवाल है मेरा, शायद आप लोग को आ, पता होना चाहिए। भा देखिए मैं पूछ रहा हूं मानचेस्टर, इससे तीन सवाल बनते हैं। कौन कौन? एक बनता है भारत का, दूसरा उत्तर भारत का, तीसरा दक्षिण भारत का। इसके तीनों को उत्तर आपको देना है जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। कहां कहां, इसको मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी, इसको नाम लेते हैं सी। अब आपको ए बी सी के रूप में देना है कि मैनचेस्टर से अगर आपकी परीक्षा में सवाल आए तो आपका जवाब गलत ना हो। भारत का मैनचेस्टर, उत्तर भारत का मैनचेस्टर, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर। ठीक, ये सवाल तब जवाब दीजिएगा जब क्लास खत्म हो जाए, तब कमेंट बॉक्स खुलेगा, तब जाके दीजिएगा। वह पौधा एकदम सही आप लोगों ने बताया है, क्लोरेला ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में श्वसन कर सकता है। जब क्लास खत्म हो जाए तब आप लोग इस प्रश्न का जवाब जरूर दीजिएगा। हम ये देखते हैं कितने लोग ऐसे हैं जो इस प्रश्न का सही उत्तर कमेंट बॉक्स में देंगे। यहां पे भी उत्तर गायब हो जाएगा, वहां पर ही आपके उत्तर बाद में लोग देख पाएंगे। इस वीडियो को शेयर करिएगा। बाकी जितनी भी क्लास हैं उसके लिए आप टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा और सर्च करिएगा durgeshsir, बिना स्पेस दिए E learningwithdurgesh ज्वाइन कर लीजिएगा। फेसबुक पेज पे E learning with Durgesh, Instagram e learning with Durgesh, मेरा भी फेसबुक है दुर्गेश अशोक जायसवाल, इंस्टाग्राम मेरा है दुर्गेश जायसवाल सर के नाम से, वहां पे फॉलो कर सकते हैं। डेली क्लास चलेगी, कल से और अच्छी स्पेशल क्लास आ रही है, तो उसके लिए टेलीग्राम पर लिंक जुड़े रहिएगा। और हाँ, E learningwithdurgesh के ऐप पर आपको पूरी पीडीएफ नोट्स है और पूरा क्रैश कोर्स उपलब्ध हो रहा है, वहां से आप क्रैश कोर्स पढ़ सकते हैं, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you आप सभी का, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद जय भारत। क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं, और आप एक रेस के घोड़े हैं और आपकी रेस सिलेक्शन है। Thank you, bye bye. Notes अगर आपने पढ़ लिया होगा तो आपके काफी चीजें सही हो जाएंगी। बाय बाय, आप सभी का thank you जितने लोगों ने वीडियो को लाइक और शेयर किया है। Bye bye.